नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज की वीडियो लेकर आई हूँ राजस्थान वाले पेंटिंग वाले बच्चों के लिए, जो कि अब बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं, यानी कि क्लास ट्वेल्थ की पेंटिंग चित्रकला की परीक्षा देने वाले हैं RBSE Board से, यानी कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान से जो बच्चे परीक्षा देने वाले हैं चित्रकला की, उनके लिए ये वीडियो होने वाली है। और इस वीडियो में वो बच्चे देखेंगे कि आपका जो अभी बोर्ड पेपर चित्रकला का आने वाला है उसके अंदर आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा, कौन से चैप्टर से पूछा जाएगा, कितने नंबर की आपकी ये परीक्षा होगी और कौन से चैप्टर से कितने नंबर का आपसे पूछा जाने वाला है। तो बेटा आप लोगों का जैसे पेंटिंग आपको पता है कि सत्तर नंबर का आप लोगों का ऐसे प्रैक्टिकल होता है, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर ये आपको प्रायोगिक परीक्षा यानी कि प्रैक्टिकल बताया हुआ है, जो कि आपका सत्तर नंबर का होने वाला है। इसके अंदर पच्चीस नंबर का आपका एक चित्र होगा, पच्चीस नंबर का आपका दूसरा चित्र होगा और बीस नंबर का आपका जो प्रोजेक्ट फाइल वगैरह होंगी जो आपसे बनवाई गई हैं वो होंगी। तो इस तरह से सत्तर नंबर का बेटा आपका प्रायोगिक परीक्षा होने वाली है, यानी कि प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है। बात कर लेते हैं थ्योरी की। तो बेटा थ्योरी आपका जैसे कि 24 नंबर की हमेशा थ्योरी आती रही है, तो इसी तरह से 24 नंबर की थ्योरी यहाँ पर आपसे पूछी जाएगी और 6 नंबर आपको सत्रांक के दिए जाएंगे, जो कि आपको स्कूल से ही मिलेंगे। जो आपको लेक्चरर कॉलेज स्कूल लेक्चरर हैं आपके चित्रकला वाले, वो आपको ये छः नंबर प्रोवाइड करेंगे और ये चौबीस नंबर आप अपनी मेहनत से लेकर के आएंगे। इस चौबीस नंबर का पेपर लिखने के लिए आपको पूरा तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका चौबीस और छः तीस नंबर की थ्योरी हो जाएगी और सत्तर नंबर का बेटा आपका प्रैक्टिकल हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं कि चैप्टर कौन-कौन से आ रहे हैं। तो ये है बेटा आपका चैप्टर, ठीक है। इसके अंदर आपका जो सेकंड चैप्टर है राजस्थानी शैली की चित्रकला, ठीक है, ये सेकंड चैप्टर आपका सिलेबस में है और इसमें से आपसे पाँच नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। और ये आपका तीसरा चैप्टर है बेटा मुगल शैली की लघु चित्रकला, ये आपका चार नंबर में आपसे पूछा जाएगा। चौथा दक्षिणी शैली की चित्रकला, इसमें से चार नंबर का पेपर आप लोगों के लिए आएगा। पांचवा पहाड़ी शैली की चित्रकला, चार नंबर का पेपर आपका इस चैप्टर से आएगा। और छठा छठा चैप्टर है आपका बंगाल स्कूल और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, तो बेटा तीन नंबर का जो पेपर है आपका वो इस चैप्टर से आएगा।
अब आ जाता है आपका लास्ट एक और, यानी कि आठवां चैप्टर, जो है भारत की जीवित कला, यानी कि लोक कलाएं परंपराएं। बेटा ये आपका चार नंबर में पूछा जाएगा। तो इस तरह से ओवरऑल आपका चौबीस नंबर का थ्योरी वाला पेपर तैयार किया जाएगा। ठीक है बेटा। अब जो आपका पाँच नंबर में चैप्टर नंबर दो है चित्रकला की राजस्थानी शैली, इसमें से कौन सी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी? तो सबसे पहले आपको बताना है किसके बारे में, मैं आपको बता देती हूँ। चित्रकला का विषय एक अवलोकन, मालवा स्कूल की चित्रकला, मेवाड़ स्कूल की चित्रकला, बूंदी स्कूल की चित्रकला, कोटा स्कूल की चित्रकला, Bikaner school, Kishangarh school, Jodhpur school और जयपुर स्कूल की चित्रकला के बारे में आपसे पूछा जाएगा। इसके अलावा जिन चित्रों को आपको पढ़ना है वो है भागवत पुराण, मारू रागनी, राजा अनिरुद्ध सिंह हांडा, चौगान खिलाड़ी यानी कि चौगान प्लेयर्स, कृष्ण झूलते और राधा उदास मनोदशा में, ये वाला चित्र है आपका, एक बनी ठनी है और एक चित्र है राम अपने परिवार के सदस्यों से अतिथ्र कुटी में मिलते हुए। तो सिर्फ ये चित्र आपको पढ़ने हैं, इसके अलावा जो चित्र हैं वो आपको नहीं पढ़ने हैं। ठीक है, इस चैप्टर से सिर्फ यही चीज़ें आपको पढ़नी हैं जो आपसे पूछी जाएंगी आपके boardexam में। तो अब है बेटा तीसरा चैप्टर यानी कि मुगल लघु चित्रकला। ठीक है, यानी कि मुगल शैली की चित्रकला। तो इसके अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है? इसके अंदर बेटा आपको मुगल चित्रकला पर क्या प्रभाव है वो पढ़ना है, प्रारंभिक मुगल चित्रकला को, उत्तर मुगल चित्रकला को, मुगल चित्रकला की प्रक्रिया, मुगल चित्रकला के रंग और तकनीक। तो बेटा ये सारी चीज़ों को आप किस में पढ़ेंगे? मुगल चित्रकला में पढ़ेंगे। और कौन-कौन से चित्र पढ़ेंगे? नूह की नाव आप पढ़ेंगे, गोवर्धन पर्वत धारण करते हुए कृष्ण, पक्षी आराम पर बाज, मंसूर वाला चित्र, जेब्रा और दारा सिकोह की बारात, ये वाले चित्र बेटा आप पढ़ेंगे मुगल शैली से। इसके अलावा मुगल शैली में और कुछ आपको नहीं पढ़ना है। आपका चैप्टर नंबर फोर दक्षिणी शैली की चित्रकला, इसके अंदर आप लोग क्या पढ़ेंगे? अहमदनगर स्कूल की चित्रकला आप पढ़ेंगे, बीजापुर स्कूल की चित्रकला आप पढ़ेंगे, गोलकुंडा स्कूल की चित्रकला पढ़ेंगे। और जिन चित्रों को पढ़ना है आपने उसमें होगा घोड़ा, सुल्तान इब्राहिम शाह, हिंडोला राग रागनी, पथमासिका, सुल्तान अब्दुल, कुतुब शाह, हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो और पोलो खेलती चांद बीबी। इन सभी चित्रों को आप अध्याय चार में पढ़ेंगे।
अध्याय पाँच में आप पढ़ेंगे पहाड़ी शैली की चित्रकला और इसमें Basohli school, Guler school, Kangra school, है ना। और जो चित्र मतलब पहाड़ी शैली में सिर्फ बसोली, गुलेर और कांगड़ा आपको पढ़नी है। इसके अलावा पहाड़ी में अगर आपसे चंबा चीज़ें आपकी बुक में दे रखी हो, चंबा दे रखी हो, नूरपुर दे रखा हो, कांगड़ा तो है आपके सिलेबस में, और बाकी कुछ अलग-अलग अगर आपको दे रखे हैं तो वो आपको नहीं पढ़ने हैं। जो चित्र आपको पढ़ने हैं वो हैं परीक्षारत कृष्ण, हिचकिचाती राधा, बलवंत सिंह नैनसुख के साथ एक चित्र को देखते हुए, नंद यशोदा और कृष्ण। सिर्फ चार चित्र हैं इसमें आपको जो पहाड़ी शैली से आपको पढ़ने हैं। ठीक है बेटा। चैप्टर नंबर छः बंगाल स्कूल और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद से आप क्या-क्या पढ़ेंगे जो आपके एग्जाम में आएगा। तो सबसे पहले तो कंपनी चित्रकला आपको पढ़नी है, राजा रवि वर्मा को आपको पढ़ना है, बंगाल स्कूल को आपको पढ़ना है, अवनींद्रनाथ टैगोर और ईवी हिवेल को पढ़ना है, शांति निकेतन पढ़ना है, प्रारंभिक आधुनिकतावाद पढ़ना है, एशियाईवाद और आधुनिकतावाद जो आया है वो पढ़ना है, आधुनिकतावाद की जो विभिन्न अवधारणा है वो पढ़नी है, पश्चिमी और भारतीय अवधारणाएँ जो हैं मतलब आधुनिकतावाद की भारत में क्या है और पश्चिम में क्या है वो सब अलग तरीके से पढ़ना है। और मिट्टी की जुताई चित्र है, रासलीला, राधिका, रात्रि में शहर, समुद्र का मान मर्दन करते राम, बच्चों के साथ महिला और यात्रा का अंत। इन चित्रों को आपको बंगाल स्कूल में पढ़ना है। चैप्टर नंबर आठ, भारत की जीवित कला। बेटा ये आपका लास्ट चैप्टर है जो आपको पढ़ना है। इसके अंदर लोक कला परंपरा आप पढ़ेंगे, जिसमें कि मिथिला चित्रकला पढ़ोगे आप, वर्ली महाराष्ट्र की मूर्ति कला पढ़ोगे, और इसके अलावा गोड़ चित्रकला, पिथौरा चित्रकला, पाटा चित्र, फड़ चित्र राजस्थान के पढ़ोगे, ढोकरा ढलाई कास्टिंग पढ़ोगे और टेराकोटा लोक कला को आप पढ़ोगे। तो ये है बेटा आपका पूरा सिलेबस किसका, थ्योरी का, जो कि आपका 24 नंबर में आपसे थ्योरी में पूछा जाएगा, जिसके लिए आपको सवा तीन घंटे दिए जाएंगे लिखने के लिए। ठीक है बेटा। और इसके अलावा अब आपके जो चैप्टर आपके सिलेबस से कम कर दिए गए हैं, जिससे कि आपको पता रहे कि ये सिलेबस में नहीं है, तो वो आपका चैप्टर नंबर एक यानी कि पांडुलिपि चित्रकला परंपरा, जिसके अंदर आप पश्चिम भारतीय शैली की कला या पाल शैली को पढ़ते हैं, वो आप नहीं पढ़ेंगे। सेकंड आपका आधुनिक भारतीय कला, जिसके अंदर आप आधुनिक परिचय, आधुनिक विचारधारा, राजनीतिक कला, पैग ग्रुप यानी कि प्रगतिशील कलाकार ग्रुप, मुंबई ग्रुप, अमूर्त कला, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट, अनुलेखन, 1980 के दशक की अलंकारिक कला, न्यू मीडिया आर्ट, ये सब जो आप पढ़ते हैं। और इन सब के अंदर जो ये चित्र हैं, संत का जीवन, मदर टेरेसा, हल्दी पीसती जिसको हम हल्दी ग्राइंडर बोलते हैं, और पूर्व पल्ली से परियों की कहानियाँ, भंवर, बच्चे, ये सारी चीज़ें, श्रम की विजय संथाल, गणेश, वंश्री, इन चीज़ों को यानी कि इन चित्रों को, मूर्ति शिल्पों को आपको नहीं पढ़ना है। अगर मैं बताऊं तो आपको अपना चैप्टर नंबर एक और चैप्टर नंबर सात नहीं पढ़ना है, ठीक है बेटा। इनसे आपके boardexam में कुछ नहीं पूछा जाएगा। तो ये है आपका थ्योरी का सिलेबस जो आपसे पूछा जाएगा आपके boardexam में, जो कि अभी है अप्रैल में, और जो नहीं पूछा जाएगा वो भी। अब है आपका प्रैक्टिकल। तो प्रैक्टिकल में मैंने बताया था 25 नंबर का आपसे कंपोजिशन होगा और 25 नंबर से आपका जो स्टिल लाइफ होगी वो होगा, और 20 नंबर आपने जो अपना प्रोजेक्ट्स तैयार किए होंगे वो होंगे। तो इस तरह से 70 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। अब उसमें आपको मार्क्स कैसे दिया जाएगा, तो 10 नंबर आपको ड्राइंग बेस पे दिया जाएगा और 5 नंबर आप जिन रंगों को उपयोग कर रहे हैं, किस मीडियम को यूज़ कर रहे हैं और किस प्रकार उसको यूज़ कर रहे हैं, उसके 5 नंबर होंगे। और 10 नंबर आपका ओवरऑल वो चित्र कैसा लग रहा है, उसके अंदर कितनी विशेषताएं हैं, कलात्मक विशेषताएं हैं, तो रचनात्मकता कितनी है, उसके बिहाफ पे आपको वो 25 नंबर दिए जाएंगे। बहुत ज़्यादा डीप हम प्रैक्टिकल के बारे में नहीं जानेंगे, क्योंकि जितना जानोगे उतना आप परेशान होगे। तो आपको सिर्फ एक कंपोजिशन बनानी है जिसके अंदर 3 ह्यूमन फिगर होंगे, फेस की तरफ से होंगे, और जो आपका स्टिल लाइफ है जिसको हम वरण बोलते हैं उसके अंदर आपके 3 ऑब्जेक्ट होंगे, हॉरिजेंटल होगा एक, एक वर्टिकल होगा और एक आपका कोई भी ताज़ा फ्रूट होगा। ठीक है बेटा। तो ये था आपका प्रैक्टिकल एंड थ्योरी का सिलेबस 2022 में जो आपसे पूछा जाएगा बोर्ड परीक्षाओं में। बेटा आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, यूजफुल रही होगी, आपको बहुत हेल्प करेगी आपके एग्ज़ाम में। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने जैसे बच्चों के साथ, यानी कि जिनको इसकी ज़रूरत है, इस वीडियो की ज़रूरत है, उस बच्चों के साथ इस वीडियो को शेयर करना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब करना, जिससे कि इस तरह की और वीडियो आपको मिलती रहें। अभी मैं आगे आने वाली वीडियो में आपका जो चैप्टर वाइज नोट्स हैं वो आपको उपलब्ध कराऊंगी।